तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आप सभी को दंगल टीवी पर आने वाले सीरियल बाजी इश्क की के कास्ट के पर डे सैलरी के बारे में बताने वाली हूँ, जो कि शायद ही आप सभी जानते होंगे और जानना चाहते हैं तो हमारे वीडियो के साथ अंत तक बने रहिएगा। तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ और सबसे पहले बात कर लेते हैं नंबर फर्स्ट ममता सोलकी, जो कि सीरियल में वीना का किरदार निभा रही हैं और इनके पर डे सैलरी की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का तीस हजार रुपए लेती हैं। नंबर सेकंड अरहाम अब्बासी, जो कि सीरियल में वीरेन का किरदार निभा रहे हैं और इनके पर डे सैलरी की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का पैंतीस हजार रुपए लेते हैं। नंबर थर्ड रितु चौधरी, जो कि सीरियल में सुनीता का किरदार निभा रही हैं और ये एक एपिसोड करने का चालीस हजार रुपए लेती हैं। नंबर फोर्थ नीतू पांडे, जो कि सीरियल में वंदना का किरदार निभा रही हैं और इनके पर डे सैलरी की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का तीस हजार रुपए लेती हैं। नंबर फिफ्थ राकेश पांडे, जो कि सीरियल में फूफा जी का किरदार निभा रही हैं और इनके पर डे सैलरी की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का तीस हजार रुपए लेते हैं। नंबर सिक्स्थ सुरभि दास, जो कि सीरियल में त्रिशा का किरदार निभा रही हैं और इनके पर डे सैलरी की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का पैंतालीस हजार रुपए लेती हैं। नंबर सेवेंथ पुनीत पंजवानी, जो कि सीरियल में नरेंद्र का किरदार निभा रही हैं और ये एक एपिसोड करने का तीस हजार रुपए लेते हैं। नंबर एट्थ पुनीत चौकसी, जो कि सीरियल में एकांश का किरदार निभा रही हैं और इनके पर डे सैलरी की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का पचास हजार रुपए लेते हैं। नंबर नाइन्थ खुशबू तिवारी, जो कि सीरियल में महक का किरदार निभा रही हैं और इनके पर डे सैलरी की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का पैंतालीस हजार रुपए लेती हैं। नंबर टेंथ मीनाक्षी मीनी, जो कि सीरियल में तारा का किरदार निभा रही हैं और इनके पर डे सैलरी की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का पैंतीस हजार रुपए लेती हैं। नंबर इलेवेंथ फरहा लखानी, जो कि सीरियल में रानी का किरदार निभा रही हैं और ये एक एपिसोड करने का तीस हजार रुपए लेती हैं। तो अब आप सभी का क्या कहना है और आपको ये सीरियल कैसा लगता है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। साथ ही अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आया हो तो उसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।